नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप? घर में सकुशल है ना? मैं हूं बी श्रीनिवास, खम्मम जिला पेनुबल्ली मंडल के चिंतागुड़म हाई स्कूल में हिंदी अध्यापक हूं। हम पिछले सत्र में नीति दोहे पाठ के अंतर्गत रहीम के एक दोहे देख चुके हैं। एक बार फिर दोहराएंगे उस दोहे को। कही रहीम संपत्ति सगे बनत बहुत बहुरीत, विपति कसौटी जे कसे तेई सांचे मीत। इसका भाव क्या है कि रहीम कहते हैं, यदि हमारे पास संपदा होती है तो सभी लोग कहाँ कहाँ से आकर रिश्ते बांधकर सगे बनने का प्रयास करते हैं। जब हम विपत्ति में होते हैं तो उनमें से सच्चे मित्र ही हमारे साथ देते हैं, झूठे लोग हमसे दूर भाग जाते हैं, खिसक जाते हैं। इसका मतलब सच्चा दोस्त ही हमारा साथ देता है। विपत्ति एक ऐसी कसौटी है, उन लोगों में कौन सच्चे हैं कौन झूठे हैं इसका पता लगाता है। और उसके बाद दूसरे दोहे में चलेंगे। देखिए, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए ना उबरई मोती मानुष चून। फिर एक बार पढ़ेंगे, ध्यान से सुनिए। रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए ना उबरई मोती मानुष चून। इस दोहे में कुछ नए शब्द हैं, उनको रेखांकित कीजिए और उस दोहे के नीचे देखिए कुछ शब्दों के अर्थ हैं। पानी, कांति, चमक, और फिर पानी, इज्जत, फिर एक बार पानी, जल। इसका मतलब पानी शब्द के तीन अर्थ हैं यहाँ पर। और उसके बाद बिना, हाँ, बिन या बिना, सून शून्य व्यर्थ, उबरे उद्धार होता, उद्धार होना या बचना, मोती यानी मोती, मानुष मनुष्य। अब देखेंगे फिर एक बार दोहा। रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए ना उबरे, मोती मानुष चून। रहीम इस दोहे में एक चमत्कार किया है। क्या है कि पानी शब्द को तीन विभिन्न अर्थों में यहाँ पर प्रयोग किया है। रहीमन का मतलब रहीम कहते हैं। क्या कहते हैं रहीम? पानी राखिए, पानी को रखिए, पानी को रखने को कहते हैं। सबको पानी रखना आवश्यक है। बिन पानी सब सून, बिन पानी, पानी के बिना, बिना पानी के सब सून है यानी शून्य है, सब व्यर्थ है। पानी के बिना सभी व्यर्थ है। पानी गए ना उबरे, मोती मानुष चून। पानी गए, पानी के चले जाने से ना उबरे, बचते नहीं। ना उबरे का मतलब बचते नहीं। क्या बचते नहीं पानी के चले जाने से? मोती मानुष चून, मोती, मोती और मानुष मनुष्य और चून सून चूना। चूना आपको मालूम है, घर को चूना लगाते हैं। चूना लगाने से घर सुंदर दिखता है, कीटाणुओं से घर की रक्षा होती है। लेकिन ये तीन मोती, मनुष्य और चूना पानी के बिना व्यर्थ है, बचते नहीं हैं। रहीम इस दोहे में कहते हैं कि आपको पानी बनाए रखना है, पानी को रखना आवश्यक है। पानी के बिना सब व्यर्थ है।
यह पानी के तीन अर्थ क्या क्या हैं? मोती के विषय में चमक, मनुष्य के विषय में प्रतिष्ठा, गौरव या इज्जत, और चूने के विषय में जल यानी पानी। इन तीनों अर्थों में इस शब्द का प्रयोग किया गया है। अब देखेंगे फिर खुलासा। रहीम पानी के बिना ये सब व्यर्थ है कहते हैं। जिस प्रकार पानी के बिना यानी चमक के बिना मोती व्यर्थ होता है, उसका मूल्य नहीं होता है। और उसी प्रकार मनुष्य को पानी चले जाने से यानी इज्जत का, गौरव का नष्ट होने पर मनुष्य नहीं रहता। उसी प्रकार उसी प्रकार चूना, पानी को चूने में मिलाने पर ही घर को लगा सकते हैं, इसलिए पानी के बिना चूना व्यर्थ होता है। इसका मतलब पानी के बिना ये तीन व्यर्थ है, मोती, मनुष्य और चूना। अब देखेंगे भावार्थ, लिख लीजिए। इस दोहे में रहीम ने जीवन में जल के महत्व पर प्रकाश डाला है। वे इस दोहे में पानी शब्द के तीन अर्थ बताए हैं, जो जल, इज्जत, चमक से संबंधित है। इज्जत के बिना मनुष्य, चमक के बिना मोती और जल के बिना चूना व्यर्थ होता है। पानी के बिना इन तीनों का कोई महत्व नहीं है। इसलिए हर हालत में पानी की रक्षा करने की प्रेरणा रहीम हमें देते हैं। समझ गए ना बच्चों? अब चलेंगे बिहारी के दोहे। देखिए, कवि बिहारी और उनका जीवन काल पंद्रह सौ पचानवे सोलह सौ तिरसठ। प्रसिद्ध रचना बिहारी सतसई। विशेष इनके दोहे नीतिपरक होते हैं। इनके दोहों के लिए गागर में सागर भर देने वाली बात कही जाती है।
बिहारी का परिचय वाक्यों के रूप में देखेंगे। बिहारी ज, बिहारी का जन्म पंद्रह सौ पचानवे में हुआ और मृत्यु सोलह सौ तिरसठ में हुई। उनकी प्रसिद्ध रचना बिहारी सतसई है। बिहारी के दोहे नीति परक होते हैं, यानी नीति को बोध कराने वाले होते हैं। इनके दोहों के लिए गागर में सागर भर देने वाली बात कही जाती है। हम पहले ही आ, बता चुके हैं दोहों दोहों की विशेषता क्या है। इसी प्रकार उसी प्रकार बिहारी के दोहे गागर में सागर भर देने वाले होते हैं, यानी छोटे छोटे शब्दों में विस्तृत भाव को अपने दोहों में दर्शाते हैं। अब चलेंगे उनके दोहों में। पहला दोहा देखिए। कनक कनक तई सौगुनी मादकता अधिकाय, उही खाए बौराई जग इहिम पाए बौराए। कनक कनक तई सौगुनी मादकता अधिकाय, उही खाए बौराई जग इहिम पाए बौराए। इस दोहे में जो नए शब्द हैं उनको रेखांकित कीजिए। शब्दार्थ देखिए एक बार। कनक यानी स्वर्ण, स्वर्ण सोना। और एक बार कनक, इसका अर्थ है धतूरा। तई या से, मादकता नशा, अधिक अधिक होना, बौराई पागल होना, उही वह या उसको, इहिम यह या इसका, खाए खाना, पाए पाना, जग दुनिया। फिर एक बार दोहा देखिए। कनक कनक तै सौगुनी मादकता अधिकाय, उही खाए बौराई जग इहिम पाए बौराए। यहाँ पर कनक शब्द का प्रयोग दो बार किया गया है। इनके अर्थ अलग अलग है। पहला कनक, इसका अर्थ है सोना यानी स्वर्ण, गोल्ड, और दूसरा कनक धतूरा। एक बार चित्र देखिए, यहाँ पर चित्रों में दिखाई दे रहा है। पहले चित्र में धतूरा है, आप सब जानते हैं ना धतूरा, उम्मेत्ता, और दूसरा सोना यानी स्वर्ण। इन दोनों की तुलना की गया है यहाँ पर। दोहा आ, कनक कनक तई सौगुनी, बिहारी कहते हैं कनक कनक से सौ गुनी, सौ गुना अधिक नशीला होता है, यानी सोना धतूरे से सौ गुना अधिक नशीला होता है। क्या कहते हैं बिहारी? पहला कनक का अर्थ है सोना, स्वर्ण, और दूसरा कनक का अर्थ है धतूरा। कवि कहते हैं सोना धतूरे की अपेक्षा सौ गुना अधिक नशीला होता है। और वही काय बौराई जग, वही उसको, किसको? धतूरे को। धतूरे को खाने पर यह जग बौराई बनते हैं, यानी पागल बनते हैं, नशीला होते हैं। इसका मतलब है धतूरे को खाने से व्यक्ति उन्माद होता है। धतूरे को खाने से व्यक्ति क्या होता है? उन्माद होता है। लेकिन इहिम पाए बौराए, इसको पाए, पाने से बौराए, उन्माद बनता है। इसको पाने से, किसको पाने से? सोने को पाने के मात्र से व्यक्ति क्या होता है? उन्माद होता है। उस पर सोने को पाने से उस पर घमंड चढ़ता है। इसलिए कवि बिहारी क्या कहते हैं? सोना धतूरे से सौ गुना अधिक नशीला होता है, क्योंकि धतूरे को तो खाने से व्यक्ति उन्माद होता है, लेकिन सोने को तो पाकर ही मनुष्य उन्माद हो जाता है। समझ गए ना बच्चों? यहाँ पर कनक शब्द को दो अर्थों में लिए गए हैं। दोनों नशीले चीज हैं, धतूरा और स्वर्ण या सोना। अब इसके भावार्थ देख लीजिए।
इस दोहे में बिहारी कहते हैं कि मनुष्य के मन पर धन का प्रभाव बहुत ज्यादा होता है। बिहारी लाल कनक शब्द के दो अर्थ बताए हैं। एक कनक का शब्द, एक कनक शब्द का अर्थ धतूरा और दूसरे कनक शब्द का अर्थ स्वर्ण है। धतूरे की अपेक्षा स्वर्ण का नशा सौ गुना अधिक होता है, क्योंकि धतूरा खाने के कुछ देर के बाद नशा चढ़ता है और मनुष्य पागल की तरह व्यवहार करता है, परंतु सोना धन संपत्ति के पा लेने से तुरंत पागल हो जाते हैं। कुछ आ, गर्व चढ़ जाता है और वह पागल के जैसे व्यवहार करता है। अब देखेंगे दूसरे दोहे की ओर। नर की अर नल नीर की गति एकई कर जोई, जेतौ नीचौ हवै चलै तेतौ ऊंचौ होई। फिर एक बार पढ़ेंगे। नर की अरु नल नीर की गति एकई कर जोई, जेतौ नीचौ हवै चलै तेतौ ऊंचौ होई। इस दोहे में नए शब्द जो है उनको रेखांकित कीजिए। अरु और हाँ, अब देखेंगे उन शब्दों के अर्थ। अरु और, नल नीर फुहार के नल का पानी यानी फाउंटेन वाटर। आ, उसके बाजू में देखिए फाउंटेन दिखाई दे रहा है। नल नीर या टैप वाटर भी कहते हैं। गति व्यवस्था, जेतौ जितना, तेतौ उतना, नीचे निम्नगामी, चले चलता। फिर एक बार दोहा पढ़ेंगे, ध्यान से सुनिए। नर की अरु नल नीर की गति एकई कर जोई, जेतौ नीचौ हवै चलै तेतौ ऊंचौ होई। कवि बिहारी लाल इस दोहे में कहते हैं कि नर की, नर, नर का मतलब मनुष्य, मनुष्य की, और अरु का मतलब और, नल नीर की, नल का पानी, इन दोनों की गति यानी स्थिति एक ही कर जोय, दिखने में एक जैसे दिखता है। किन किन की गति? मनुष्य की और नल नीर की, दोनों की गति एक जैसे दिखता है। जैतौ नीचौ हवाई चले, उन दोनों को आ, पानी को कितने नीचे लाया जाता है उतने ऊंचे पहुंच जाता है। जैतौ नीचौ हवाई चले, जितना नीचे लाया जाता है उतना ऊंचे पहुंचते हैं। नल नीर से मतलब फव्वारे के पानी से, वह पानी जितना नीचे लाया जाता है उतनी फुहार ऊंची छूटती है। यही हालत विनम्र मानव की है। विनम्रता मानव को उन्नति के सोपान पर बिठाती है। नल नीर के जैसे मनुष्य भी, मानव भी विनम्रता से रहने से उन्नति के सोपान पर पहुंचते हैं। इसीलिए कवि बिहारी लाल कहते हैं कि नल की, आ, नर की यानी मनुष्य की और नल नीर टोंटी पानी का आ, दशा एक ही जैसा, इन दोनों की तुलना करते हैं। यहाँ पर मनुष्य को नल नीर के जैसे होने चाहिए। बिहारी के अनुसार व्यक्ति को विनम्र होना चाहिए, क्योंकि जीवन में जो विनम्र होता है वह जीवन में उन्नति पाता है, नल नीर के जैसे। फाउंटेन में पानी को नीचे लाया जाता है, जितने नीचे लाया जाता है उतने ऊपर पहुंचता है। इसलिए नल नीर के जैसे मनुष्य भी विनम्र होनी चाहिए। अब देखेंगे इसका भावार्थ। बिहारी कहते हैं कि जो व्यक्ति जितना विनयशील होता है उतना ऊंचा दर्जा प्राप्त करता है। वे कहते हैं कि नर तथा नल के पानी की गति एक ही है। जैसे नर जितना विनीत होता है उन्हें उतना मान सम्मान मिलता है, उतना श्रेष्ठ और ऊंचा बनाता है। उसी प्रकार नल का पानी जितना नीचे बहता चलता है उतना ऊपर उठाया जाता है। इसलिए नर को नल नीर जैसे होना चाहिए।
समझ गया ना बच्चों? अब देखेंगे इन चार दोहों के अंतर्गत चार प्रश्न दिए गए हैं, उन प्रश्नों के जवाब देखेंगे। पहला प्रश्न है, रहीम के अनुसार सच्चे मित्र की पहचान कब होती है? रहीम के अनुसार सच्चे मित्र की पहचान कब होती है? विपत्ति में होते हैं, विपत्ति में होती है, क्योंकि कोई विपत्ति आती है तब सच्चे मित्र ही साथ देता है। विपत्ति सच्चे मित्र की पहचान की कसौटी है। और दूसरा प्रश्न, पानी गए ना उबरे मोती मानुष चून, पंक्ति का भाव बताइए। इस पंक्ति का भाव यह है कि आदमी के गौरव के नष्ट होने के बाद समाज में कोई मूल्य नहीं होता। चूना तैयार होने के और मोती के चमक के लिए जल ही आधार है, इसीलिए मोती, मनुष्य और चूना ये तीन पानी के चले जाने से बचते नहीं, व्यर्थ होते हैं। और तीसरा प्रश्न, बिहारी ने नर की तुलना किससे की है? बिहारी ने नर की तुलना नल के पानी से की है, क्योंकि दोनों की दशा एक ही प्रकार की है, दोनों को नीचे की तरफ ही चलते हैं। जिस प्रकार नल नीर को जितना नीचे लाया जाता है उतने पुहार ऊंची छूटती है, उसी प्रकार मनुष्य को भी विनम्रता से रहना चाहिए और उससे वह उन्नति के सोपान पर पहुंच सकते हैं। और चौथा प्रश्न देखिए, बिहारी के अनुसार आ, हो गया ना। अब फिर एक बार दोहों के भाव समझने का प्रयास करेंगे। पहले दोहे में, रहीम के पहले दोहे में रहीम कहते हैं कि यदि कोई भी आदमी धनवान बन जाता है तो सभी उसका आदर करने में तत्पर रहते हैं, उसके साथ दोस्ती करने के लिए तैयार रहते हैं। लेकिन उसके विपरीत किसी विपत्ति के कारण दुखी होने पर कोई भी उसके दुख को बांटने के लिए तैयार नहीं होते।
ऐसी हालत में अपने सगे संबंधी भी पराये हो जाते हैं। रहीम इस दोहे के द्वारा यह संदेश देना चाहते हैं कि जो विपत्ति में अलग ना होकर साथ रहता है वही सच्चा मित्र है। और रहीम के दूसरे दोहे का भाव, रहीम इस दोहे में कहते हैं कि जीवन में जल के महत्व क्या है। वे इस दोहे में पानी शब्द के तीन अर्थ बताए हैं, जो जल, इज्जत, चमक से संबंधित है। इज्जत के बिना मनुष्य, चमक के बिना मोती और जल के बिना चूना व्यर्थ होता है। पानी के बिना इन तीनों का कोई महत्व नहीं है। और देखेंगे बिहारी लाल के दोहे। बिहारी लाल के पहले दोहे का भाव। इस दोहे में बिहारी कहते हैं कि मनुष्य के मन पर धन का प्रभाव बहुत ज्यादा होता है। बिहारी लाल कनक शब्द के दो अर्थ बताए हैं। एक कनक शब्द का अर्थ धतूरा और दूसरे कनक शब्द का अर्थ स्वर्ण है। धतूरे की अपेक्षा स्वर्ण का नशा सौ गुना अधिक होता है, क्योंकि धतूरे को खाने के कुछ देर के बाद नशा चढ़ता है और मनुष्य पागल की तरह व्यवहार करता है, परंतु सोना धन संपत्ति के पा लेने से तुरंत पागल हो जाते हैं। और बिहारी के दूसरा दोहा, इस दोहे में बिहारी कहते हैं कि जो व्यक्ति जितना विनयशील होता है उतना ऊंचा दर्जा प्राप्त करता है। वे कहते हैं कि नर तथा नल के पानी की गति एक ही है। जैसे नर जितना विनीत होता है उन्हें उतना मान सम्मान मिलता है, उतना श्रेष्ठ और ऊंचा बनता है। उसी प्रकार नल का पानी जितना नीचे बहता चलता है उतना ऊपर उठाया जाता है। इस इसलिए नर को नल नीर जैसे होना चाहिए। समझ गए ना बच्चों? आप अपने अपने अभ्यास पुस्तिका में ये सब लिख लीजिए और अभ्यास कीजिए। अगले सत्र में हम अर्धग्राह्यता प्रतिक्रिया के अंतर्गत जो प्रश्न दिए गए हैं उनके उत्तर को समझने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।